कलर्स टीवी का सबसे बड़ा शो नागिन सीजन सेवन जिसका एलान प्रोडियूसर एकता कपूर ने सीजन सिक्स के एंडिंग के वक्त ही कर दिया था लेकिन उसके बाद दो हजार चौबिस तो आ गया पर शो को लेकर कोई भी ओफिशियल अनौंसमेंट अभी तक नहीं आई है और जिसके दो सबसे बड़े कारण है जिसकी वजह से जनता के बीच में उफान मचा हुआ है कि आखिरकार नागिन सीजन सेवन कब आएगा क्योंकि 2024 भी आ चुका है जनवरी निकल चुका है और लगबग फरवरी का मिड भी आ चुका है तो आज मैं ये दो बड़े है में लीड यानि में हीरो और हिरोईन की क्लियारिटी अभी तक ये नहीं पता चला है कि अरे भाई में नागिन और ना कोन होंगे बिग बोज जब खतम हुआ था तो मार्केट में दो नाम बहुत जादा उचल रहे थे अंकीता लोखंडे और अभिशेक का लेकिन टेली मस सीजन सेवन को लेकर कोई भी ऐसा ओफर नहीं आया है और अगर ऐसा ओफर इन फ्यूचर आता भी है तो वो अपने फैंस को इनफॉर्म कर देंगे और दूसरी सबसे बड़ी वज़ा है एकता कपूर की चुपी ऑफिशियल अनाउंस्मेंट को लेकर अब आप सबको तो पत तक एकता कपूर की साइट से कोई भी ऑफिशियल अनाउंस्मेंट नहीं आई है ना किसी लीड रोल को लेकर ना शो की ओन एर को लेकर बलकि अफाय उड़ रही है कि एकता कपूर जो है वो अपने दूसरे बड़े प्रोजेक्ट्स में इतनी बिजी हो गई है कि नागिन सी जी से यह हाइप खत्म हो जाए लोग इतना इंतिजार कर रहे है इस शो को लेकर अगर यह शो के बारे में हमें कुछ पता नहीं चल रहा है तो हो सकता है कि इन फ्यूचर अगर यह शो ओन येर भी होता है तो जो फैन बेस अब तक सीजन 6 तक चलता आ रहा था वो कम हो या इस बार भी शो सीधा अक्टूबर में और किया जाएगा मुझे कमिन करके जरूर बताए और चैनल को फटा फट से सब्सक्राइब कर लीजे बेल आइकन को प्रेस कर लीजे और बहुत जल्द मिलेंगे एक नए अपडेट के साथ धन्यवाद